नमस्कार आप सभी का स्वागत है हमारे यूटिब चैनल तेवन गार्णिंग टिपसन केर में आज तारीक है 23 यून 2020 आज हम लोग नर्सरी गए थे नर्सरी से हमने बहुत सारे प्लांट्स परचेस किये हैं तो आए कुछ प्लांट्स में आपको दिखाता हूं कुछ क्या सार वराइटी हम लोग के पास पहले है जो हमारे चैनल पर वीडियो उसके हैं और उसके बाद ये जो दूसरा पौधा है ये मेरे पास नहीं था और ये पौधा तो उन्होंने गिफ्ट ही दिया है और ये है बर्ड्स ओफ पैरडाइस इसमें बहुत सुन्दर फूल खिलके आत है और अकेरिया जो की जिसे हम क्रिस्मट स्ट्री के नाम से भी जानते हैं वैसे ये इंडोर शेड लविंग रहता है और बहुत ज़्यदा धूप इसे पसंद नहीं धूप होने पर इसकी ये जो पत्तियां है धूप में रखने पर ये सब गल्लें लगती हैं सूखने लग पौधा है वो है ज़्यदा तर मैंने इंडोर प्लांट से खरीदे हैं जैसे ये लिप्स्टिक एगलो नीमा जो की बहुत ही अच्छा इसकी कुछ पत्तियां डैमेज हो गई है जो की बहुत ही अच्छा इंडोर प्लांट है इसमें कुछ खास आपको केर नहीं करना होता है बस आपी से ज़्यदा पानी ना डालें और वाटरिंग से ये प्लांट सूख जाता है ज़्यदा पानी ना डालने से ये प्लांट सेफ रहेगा बहुत अच्छे से किलेगा उसके बाद है एक और पौधा जो है पीस लिली इसके भी कुछ पत्तियां डैमेज हो गई है इसका एक फ्लार है जो अभी शायद ये सूख रहा है और बहुत बढ़ियां पौधा है हेल्दी है और कुछ जो पत्तियां डैमेज है उसके निकालने के बाद इसे रिप्लांट करके बहुत इजीली ये रहेगा और बहुत इजी टू केर पौधा है घर में अंदर इंडोर प्लांट है बिना केर के बहुत ज़्यदा खास केर के भी ये सर्वाइव करता है बहुत जो है ये मेरे पास इसका देशी विराइटी है दो कलर में एक वाइट और एक पिंकिश कलर जो कॉमन हर जगें दिखाई देता है ये रेड कलर मुझे बहुत सुंदर लगा तो एक पौधा ये मैंने और ले लिया इसके अलावा एक और पौधा है जो हम लोग लेकर आए है वो है ये डंब केन इसकी पत्या स्नेल ने थोड़ी बहुत डेमज कर दी है साथ में इसके एक और पौधा निकल रहा है ये बहुत अच्छा पौधा है ये भी लो लाइट कंडिशन में बहुत अच्छा सरवाइब करता है बहुत ज़्यादा धूप इसे पसंद नहीं ये वीडियो इतने रहेगा थैंक यू सो मच्छ फो वाच्छिंग